दिखे जिस तरह गा ओचार घटिया ब्यान कुरान शरीफ के बारे में वसीम रिजवी ने दिया है उसकी घोर निंदा करते हैं भारती जनता पार्टी कुरान शरीफ सहीत सारे धर्मगरंथ का सम्मान करती है किसी भी धर्मगरंथ के बारे में कोई भी टिपनी करे वो सुईकार नहीं हमारे किंद्रे नितरुत ने एक नहीं अनेक बार इस बात को कहा है कि किसी की भी धर्मिक भावना को थेस पहुँचाने का किसी को हक नहीं है लेकिन वसीम रिजवी ने जिस तरह कुरान शरीफ के लिए और खलिफाओं के लिए ओच्छी बियान बाजी की है इसकी मैं गोर निंदा करता हूं कि कर दे लिए को मुल्क के माहूल को खराब करने की अजासत नहीं दी जा सकती इस तरह कि ओचे बियान बाजी की इस तरह अदालत में भी जाकर और बाहर भी जो बियान बाजी की है कुरान शरीफ के बारे में वो पूरी तरह सुटार है हमारे निता तो नियंदर मोदी जी ने कहा था कि भारत के जो मुस्लिम नौजवान है एक हाथ में खुरान और एक हाथ में कंप्यूटर लेकर आगे बढ़ें हम किसी की भी धार्मिक भावना को खेस पहुचाना नहीं चाहते हम सब का सम्मान करते हैं और वसीम रिजवी का भारती जिन्ता पार्टी से कोई संबंद नहीं है वो समाजवादी पार्टी के निता आजम खान के वक्त में वो वखबोड के शिया वखबोड का चेर्मेन बना था भारती जिन्ता पार्टी का उसका दूर दूर का कोई संबंद नहीं सिरलंका किस तरह से आप देखते हैं जी जानकारी है मैं पूरा पता करूँगा अभी आपने जो जानकारी दिये है इसके बारे में हम पता करके बताएंगे बंगाल की जनता ने मन बना लिया है कि टीमसी की सरकार को भगा कर वो रहेगी और वहां भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी मैं कल फिर से परचाड़ अभियान के लिए बंगाल जा रहा हूँ और हमारे साड़े बड़े निता बंगाल के चुनाओं में पूरी ताकत से T.M.C. की सरकार को सत्ता से बेदेखल करने के लिए काम कर रहे हैं मुल्क के माहौल को खराब करने की अजासत नहीं दी जा सकती इस तरह के ओच्छे बयानबाजी की अजासत नहीं दी जा सकती जिस तरह अदालत में भी जाकर और बाहर भी जो बयानबाजी की है कुरान शरीफ के बारे में वो पूरी तरह सुईकार है हमारे निता तो नियंदर मोदी जी ने कहा था कि भारत के जो मुस्लिम नौजवान है एक हाथ में खुरान और एक हाथ में कंप्यूटर लेकर आगे बढ़ें हम किसी की भी धार्मिक भावना को ठेस पहुचाना नहीं चाहते हम सब का सम्मान करते हैं और वसीम रिजवी का भारती जिनता पार्टी से कोई संबंद नहीं है वो समाजवादी पार्टी के निता आजम खान के वक्त में वो वक्षबोड के शिया वक्षबोड का चेर्मेन बना था भारती जिनता पार्टी का उसका दूर दूर का कोई संबंद नहीं सिरलंका में तक्रिबन एक हजार मदर्सों को बंद कर दिया गया है और बुर्का पर बैन लगा दिया गया है इसको किस तरह से आप देखते हैं यह जानकारी है फैशनेबल दिखना हर किसी का हग है अगर आप भी ऐसा ही सुचती है तो चले आईए जहां आपको मिलता है खुबसूरत लेडिस गाव्मेंट्स का प्यूडिफुल कलेक्शन तर रॉयल फैशन अ प्यूडिफुल कलेक्शन अफ लेडिस गाव्मेंट्स एंट बुटीक यूबी टाओर, ग्राउंड फ्लोर, सरया घंजबल जफरपूर या कॉल करें 8201-96723 तर रॉयल फैशन क्योंकि फैशनेबल दिखना हर किसी का हक है